स्वागत है आप सभी का GS Magnet के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो प्यारे साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, Bihar D.el.ed सत्र 2024 से 26 के लिए जो Entrance Exam है 30 मार्च से शुरू होकर के 28 अप्रैल तक चलने वाला है, ठीक है। जिसके लिए बहुत सारे बच्चों का जो एडमिट कार्ड है 30 मार्च 31 मार्च वाले का डाउनलोड हो गया है। इसी बीच बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा एक ऑफिशियली नोटिस जारी किया गया है, जिस नोटिस में आपको बताया गया है कि आपका Bihar D.el.ed का एग्ज़ाम जो है कैंसिल कर दिया गया है। क्या हो गया है? कैंसिल कर दिया गया है। हालांकि सभी शिफ्ट का एग्ज़ाम कैंसिल नहीं किया गया है और जिन बच्चों का एडमिट कार्ड अभी तक डाउनलोड नहीं हो पाया है और जब वे डाउनलोड कर रहे हैं तो इनवैलिड का प्रॉब्लम आ रहा है, तो उनका एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होगा, सारी जानकारी हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे, ठीक है। तो आइए हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल घंटी को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि कोई भी वीडियो Bihar D.el.ed से संबंधित इस चैनल पर लाया जाए तो यूट्यूब के माध्यम से वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप आसानी से उस वीडियो को देख सकें, ठीक है। जैसा कि हम शुरू में ही बता चुके हैं, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा यह ऑफिशियली नोटिस जारी किया गया है। देख लीजिए, विज्ञापन संख्या पी आर एक सौ इक्कीस दो हज़ार चौबीस, ठीक है। प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा D.el.ed पाठ्यक्रम सत्र 2024 से 26 में नामांकन हेतु ऑनलाइन सीबीटी विधि से आयोजित होने वाले D.el.ed संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 की परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों, उनके अभिभावकों, संबंधित जिला पदाधिकारियों, जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं अन्य संबंधी संबंधितों के लिए परीक्षा संबंधित आवश्यक सूचना। देख लीजिए, यहाँ पर आवश्यक सूचना आपको बता दिया गया है। देखिए आवश्यक सूचना क्या है, तो यहाँ पर देखिए आप लोग, एतद् द्वारा विज्ञप्ति संख्या पी आर एक सौ सत्रह दो हज़ार चौबीस के क्रम में प्रारंभिक शिक्षा में देखिए यहाँ पर डिप्लोमा यानी कि D.el.ed पाठ्यक्रम के सत्र 2024 से 26 में नामांकन हेतु D.el.ed संयुक्त परीक्षा, जिसे Entrance Exam बोला जाता है, 2024 में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों तथा उनके अभिभावकों, संबंधित जिला पदाधिकारियों, संबंधित जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं सभी संबंधितों को सूचित किया जाता है कि दिनांक तीस तीन दो हज़ार चौबीस, देखिए यहाँ पर तीस तीन दो हज़ार चौबीस यानी कि तीस मार्च का बात किया जा रहा है, ठीक है, एवं इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस यानी कि इकतीस मार्च का बात किया जा रहा है को परीक्षा अपरिहार्य कारणों से स्थगित की जाती है। देखिए यहाँ पर हम इसको हाईलाइट कर देते हैं, इसको आप लोग पढ़ लीजिए। यानी कि किसी कारणवश 30 मार्च और 31 मार्च को होने वाली परीक्षा को क्या किया जाता है, स्थगित यानी कि कैंसिल किया जाता है, ठीक है। बाकी नीचे आपको बताया गया है कि उक्त तिथि की स्थगित यानी कि स्थगित परीक्षा के पुनर्निर्धारित तिथि की सूचना अलग से विज्ञप्ति के माध्यम से यानी कि प्रसारित की जाएगी, मतलब अलग से आपको सूचित किया जाएगा बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा, ठीक है। बाकी देखिए दिनांक एक चार यानी कि एक अप्रैल से 28 अप्रैल तक की परीक्षा निर्धारित केंद्रों पर यथावत संचालित की जाएगी, यानी कि एक अप्रैल से 28 अप्रैल के बीच जब भी आपका एग्जाम होगा, ठीक है, आपका एग्जाम होगा, कैंसिल नहीं किया गया, ठीक है। मात्र कैंसिल 30 और 31 मार्च वाले एग्जाम को किया गया है, ठीक है। आगे आप लोग देख लीजिए यहाँ पर, यानी कि समिति की विज्ञप्ति संख्या पीआर वही जो है ऊपर आप सभी को बताए हैं। तो आप लोग इस नोटिस के माध्यम से मोटा मोटी यह समझ लीजिए कि आपका जो 30 मार्च और 31 मार्च के दिन होने वाला Bihar D.el.ed entrance exam को कैंसिल किया गया है, ठीक है। क्या किया गया है, कैंसिल किया गया है, स्थगित कर दिया गया है। बाकी शिफ्ट और बाकी डेट के एग्जाम में कोई भी चेंजिंग नहीं किया गया है और ना कोई कैंसिल किया गया है। बाकी 1 अप्रैल से 28 अप्रैल के बीच आपका जब भी एग्जाम होगा वह आपके निर्धारित परीक्षा केंद्र पर होगा, ठीक है। तो आप लोग किसी भी तरह के कोई डाउट में मत रहिए, ठीक है। और देखिए जिन बच्चों का एडमिट कार्ड डाउनलोड में इनवैलिड का प्रॉब्लम आ रहा है वो लोग कुछ घंटा और वेट कीजिए। बिहार बोर्ड की तरफ से वेब यानी कि वेबसाइट को रिफ्रेश किया जा रहा है और आपका एडमिट कार्ड आपके एग्ज़ाम से पहले डाउनलोड हो ही जाएगा, ठीक है। चलिए तो इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।